Postfertilization events में डेवलपमेंट ऑफ एंडोस्पर्म के बाद embryo डेवलपमेंट आता है और आज हम लोग embryo डेवलपमेंट के बारे में स्टडी करेंगे। तो डबल फर्टिलाइजेशन के दौरान जब फर्टिलाइजेशन होता है और fertilization double fertilization was discovered by fertilization was discovered by, uh, Strasburger and double fertilization was discovered by Navashian. ठीक है, तो, अ, डबल फर्टिलाइजेशन के दौरान ओव्यूल का फॉर्मेशन होता है और ये ओव्यूल सीड में डेवलप होता है, इसी को हम राइपेंड ओव्यूल भी कह सकते हैं। और ये राइपेंड ओव्यूल embryo को कंटेन करता है, रखता है। मतलब कि फर्टिलाइजेशन के बाद ओव्यूल सीड में कन्वर्ट होता है और इस सीड में embryo पाया जाता है। embryo मतलब भ्रूण। Embryo develops from the zygote, so it is diploid. ये डिप्लॉयड नेचर का होता है, स्पोरोफिटिक होता है। embryo माइक्रोपाइलर एंड, एंड पर पाया जाता है जहां पर जाइगोट सिचुएटेड था। Development of embryo, development of embryo को हम एम्ब्रियोजेनी भी कहते हैं और ये माइक्रोपाइलर एंड पर पाया जाता है। जब जाइगोट embryo में डेवलप होता है तो उसके डिफरेंट स्टेजेस होते हैं। वो पहले प्रो embryo बनता है, फिर उसके बाद हार्ट शेप्ड embryo बनता है, फिर मैच्योर embryo बनता है और फिर एक embryo बनता है। embryo डेवलपमेंट में कई स्टेजेस आती हैं, कैसे होता है उसको ज़रा सा हम देखते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट्स हैं। embryo, embryo पहले एक जाइगोट है, वो embryo में जब डेवलप होता है तो सबसे पहले उसमें एक ट्रांसवर्स डिवीज़न होता है। ये ट्रांसवर्स डिवीज़न में एक एपिकल सेल बनता है और एक बेसल सेल बनता है। एपिकल सेल में, इस एपिकल सेल में, एपिकल सेल में एक वर्टिकल डिवीज़न होता है जिससे दो सेल का फॉर्मेशन होता है और फिर इस एपिकल सेल में फिर एक ट्रांसवर्स डिवीज़न होता है जिससे चार सेल का फॉर्मेशन होता है, इसको कहते हैं क्वाड्रेंट स्टेज। यहाँ पर फिर एक वर्टिकल डिवीज़न होता है जिससे एक, जिससे एक ऑक्टेंट स्टेज डेवलप होता है। क्या होता है? ऑक्टेंट स्टेज डेवलप होता है। ठीक है, इससे एक ऑक्टेंट स्टेज डेवलप होता है। तो ये ऑक्टेंट स्टेज जब डेवलप होता है तो इसमें चार चार सेल्स दो रो में अरेंज होती हैं, फोर और इन रोज को कहते हैं टीयर। क्या कहते हैं? टीयर्स। तो upper tier and lower tier. Upper tier में चार सेल्स होती हैं और लोअर टीयर में चार सेल्स होती हैं। ये चारों cells periclinal division, periclinal division के थ्रू फिर डिवाइड करती हैं। और अपर टीयर, ये पेरिक्लिनली, पेरिक्लिनली डिवीजन मतलब होता है जब डिवीजन प्लेन ऑफ डिवीजन के पैरेलल में होता है, जब डिवीजन प्लेन ऑफ डिवीजन के पैरेलल में होता है तो इसको कहते हैं पेरिक्लिनल डिवीजन। इस, इस डिवीजन के दौरान प्लांट की लेंथ में इंक्रीज, इंक्रीज होती है, ठीक है। और एक होता है एंटीक्लिनल डिवीजन जो perpendicular to the plane of division होता है, उसमें, उसमें उसके डायमीटर और सरकमफ्रेंस में इंक्रीज, इंक्रीमेंट होती है, ठीक है। तो अपर टीयर जो होती है, देखो यहाँ पर दो टीयर बन गया, upper tier and lower tier. तो अपर टीयर, अपर टीयर में, अपर टीयर से, अ, जो आउटर मोस्ट लेयर होती है अपर टीयर में, वो बनाती है डर्मेटोजन, और ये डर्मेटोजन एपिडर्मिस को डेवलप करता है। लोअर टीयर में जो, जो सबसे बाहर की तरफ जो सेल्स होती हैं वो पेरिबलम बनाती हैं और ये कॉर्टेक्स को डेवलप करता है। जबकि इनर टीयर जो सबसे नीचे की तरफ, सबसे नीचे की तरफ होती है वो प्लीरोम बनाती है जो वैस्कुलर बंडल डेवलप करता है। इस तरह के embryo को कहते हैं ग्लोबुलर embryo. क्या कहते हैं? Globular embryo. तो और जो बेसल सेल्स होती हैं, जब यहाँ पर ये एपिकल सेल था, ये बेसल सेल था, ये बेसल सेल्स में बहुत सारे ट्रांसवर्स डिवीज़न हो जाते हैं और एक जब बहुत सारा ट्रांसवर्स डिवीज़न हो जाता है तो एक रो ऑफ सेल्स बन जाती है, आठ से दस सेल्स की एक रो ऑफ सेल्स हो जाती है, जिसके, जिसको सस्पेंसर कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? क्या कहते हैं? सस्पेंसर। और ये सस्पेंसर का जो बेसल सेल्स होता है, जैसे मान लीजिए ये बेसल सेल्स है ये वाली, तो ये बेसल सेल्स होती है जो बाद में ये, जो बाद में, जो बाद में वेसिकुलर हो जाती है या हाई हॉस्टोरियल नेचर की हो जाती है, जो न्यूट्रिशन को सक, न्यूट्रिशन को टेकअप करती है दूसरी जगह से, एंडोस्पर्म से न्यूट्रिशन को शक करती है, ठीक है। तो ये हॉस्टोरियल नेचर की हो जाती है। और अपर मोस्ट सेल जो होती है, जो अपर मोस्ट, ये सस्पेंसर है, ये पार्ट सस्पेंसर है, और इस सस्पेंसर का ये जो बेसल सेल हो गया ये वेसिकुलर हो गया, और ये जो अपर मोस्ट सेल हो गया ये हो गया हाइपोफाइसिस क्या हो गया? हाइपोफाइसिस। तो ये हाइपोफाइसिस हो गया, ये वाला पार्ट, और ये हो गया हास्टोरियल नेचर का या वेसिकुलर सेल्स हो गई, ठीक है। तो ये, ये डेवलपमेंट ऑफ embryo रहा। ये देखिए, ये देखिए, यस, ये देखिए, ये जाइगोट है। ये जाइगोट में ये हो गया, ये, ये जो इमेज है ये एक दूसरे बुक से पिक टेकअप किया गया है। हम्म, ये, ये देखिए जाइगोट है, ये सस्पेंस, ये बेसल सेल्स है, ये, एपिकल सेल है। एपिकल सेल फिर एक वर्टिकल डिवीजन में डिवाइड हुआ और वर्टिकल डिवीजन के बाद फिर इसके बाद ये हॉरिजॉन्टल डिवीजन हुआ। यहाँ पर फिर इसके बाद एक, हम्म, टू टीयर्स ऑफ सेल्स बन गई, टू टीयर्स ऑफ सेल्स बन गई। अब यहाँ पर, हम्म, वही अपर टीयर और लोअर टीयर, अपर टीयर बनाएगी आपकी अपर टीयर प्लीरोम। देखिए, ये देखिए सबसे बाहर की टी-, सबसे बाहर की जो लेयर हो गई, ये सबसे बाहर की जो लेयर हो गई वो डर्मेटोजन बना रही है, और अंदर की, अंदर वाले सेल्स में जो इनर सेल्स है वो फिर डिवाइड होकर के जो सबसे बाहर की तरफ पड़ी, अंदर वाली सेल्स में जो सबसे बाहर की तरफ है वो प्लीरोम हो गया, अ, पेरी, पेरिबलम हो गया, वो पेरिबलम कॉर्टेक्स बनाती है, और सबसे अंदर की तरफ ये जो पार्ट है ये, ये पार्ट प्लीरोम हो गया जो वैस्कुलर बंडल बनाएगी, ठीक है। और बेसल सेल्स जो थी वो बेसल सेल्स, ये सेल्स, ये सेल डिवाइड होकर के आठ से दस सेल्स की एक रो बनाती है, और सबसे, सबसे बेसल सेल्स की सबसे लास्ट सेल्स जो होती है वो हास्टोरियल नेचर की होती है, जिसे वेसिकुलर सेल्स भी कहते हैं। ये यहाँ से यहाँ तक की सस्पेंसर कहलाती है, और ये जो फर्स्ट सेल होती है इसको कहते हैं हाइपोफाइसिस। क्या कहते हैं? हाइपोफाइसिस। देखिए ये हो गया, ये हास्टोरियल नेचर की होती है, ये सस्पेंसर है, ये दो कॉटिलीडन, ये देखिए heart shape, heart shaped embryo हो गया, ये ग्लोबुलर embryo हो गया, ये हार्ट शेप्ड embryo हो गया, और ये हार्ट शेप्ड embryo देखिए ये कॉटिलीडन डेवलप कर रहा है, दो कॉटिलीडन हो गया, दो कॉटिलीडन हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से ये एक embryo डेवलपमेंट हुआ। अगर हम एक embryo के बेसिक स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो embryo, embryo में तीन पार्ट होते हैं। एक देखिए ये, ये एक दूसरे की बुक से पिक लिया गया है, ये मेरा खुद का नहीं है, दूसरे बुक से लिया गया है। देखिए कॉटिलिडनरी पार्ट, अगर हम एक किसी भी embryo के पार्ट को देखते हैं तो ये कॉटिलिडनरी पार्ट हो गया, ये अपर पार्ट हो गया एबव the cotyledonary part, और ये बिलो the cotyledonary part. ये इसका एम्ब्रियोनल एक्सिस है, ये इसका एम्ब्रियोनल एक्सिस है। तो देखिए, ये देखिए एम्ब्रियोनल एक्सिस में तीन पार्ट होता है, upper part, middle part and lower part. Upper part में एबव the cotyledonary part, और ये एपिकोटाइल में टर्मिनेट्स होता है। ये एपिकोटाइल, एपिकोटाइल के टिप पार्ट को प्लीम्यूल कहते हैं। क्या कहते हैं? प्लीम्यूल। और ये शूट ऑफ the plant बनाता है, ये प्लांट का शूट पार्ट बनाता है। देखिए ये इसका टिप पार्ट है और ये प्लीम्यूल कहलाता है, और ये एपिकोटाइल है, ये कहलाता है एपिकोटाइल। और ये प्लीम्यूल, ये प्लीम्यूल है। एबव पार्ट जो होता है इसको कहते हैं एपिकोटाइल, और इसका जो टिप पार्ट होता है वो प्लीम्यूल कहलाता है। प्लीम्यूल में शूट पार्ट होता है। क्या होता है? इस प्लीम्यूल में शूट पार्ट होता है, स्टेम का शूट पार्ट होता है, ठीक है। इसी तरीके से जो बेसल पार्ट होता है, ये कॉटिलिडनरी पार्ट का, ये दूसरा पार्ट हो गया कॉटिलिडनरी पार्ट, यहाँ पर कॉटिलिडन्स पाए जाते हैं। और तीसरा पार्ट होता है बेसल पार्ट, ये बिलो the cotyledons पाए जाते हैं, इसको हाइपोकोटाइल कहते हैं। क्या कहते हैं? हाइपोकोटाइल। और इस हाइपोकोटाइल में रेडिकल, जिसका जो टर्मिनल पार्ट होता है उसको कहते हैं रेडिकल, और इस रेडिकल से रूट डेवलप होते हैं। क्या डेवलप होता है? रूट। तो ये एक बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ embryo है, embryo का एक बेसिक स्ट्रक्चर है। देखिए मिडिल पार्ट, मिडिल पार्ट में कॉटिलिडन प्रेजेंट होते हैं, वन कॉटिलिडन मोनोकॉट्स में प्रेजेंट होते हैं और टू कॉटिलिडन डाइकॉट्स में प्रेजेंट होते हैं। और below the level of cotyledons, cotyledon के नीचे का जो पार्ट होता है उसको लोअर पार्ट कहते हैं और इसको हाइपोकोटाइल कहते हैं। ये हाइपोकोटाइल का जो टिप पार्ट होता है उसको रेडिकल कहते हैं, जो रूट डेवलप करता है, रूट एंड रूट कैप, ठीक है। तो ये इसका एक स्ट्रक्चर रहा, बेसिक स्ट्रक्चर रहा, ठीक है। ये इसको डिटेल में है, देखिए ये डेवलपमेंट हो रहा है, ये देखिए ये इस तरीके से होता है डेवलपमेंट। ये भी फिगर, ये, ये फिगर नेट से लिया गया है, नेट के किसी सोर्स से लिया गया है, किसी स्टडी मटेरियल से, और ये एक बुक है उसकी पिक लिया गया है। तो ये देखिए ये L S of ovule showing the young embryo है। ये ये देखिए ये कॉटिलीडन है, ठीक है, ये कॉटिलीडन है, ये, ये इसका सस्पेंसर है, ये इसका, ये इसका सस्पेंसर है, ये इसका हास्टोरिया है, ठीक है, ठीक है। तो ये इसका ओव्यूल पार्ट हो गया, ये ओव्यूल है पूरा, ये स्ट्रक्चर ओव्यूल है, ठीक है। और ये इसका embryo सैक है, इसका embryo सैक में embryo में डेवलप हो रहा है, ठीक है। ये देखिए ये कॉटिलीडन हो गया, ये, ये कॉटिलीडन हो गया, ये प्लीम्यूल हो गया, ये हाइपोकोटाइल हो गया, ठीक है, ये रेडिकल हो गया। तो ये इस तरीके से इसका डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है। मोनोकॉट, मोनोकॉट में एक ही कॉटिलीडन होते हैं और ये एक कॉटिलीडन जो एक साइड में प्रेजेंट होते हैं, एम्ब्रियोनल एक्सिस के एक साइड में प्रेजेंट होते हैं, इसको स्कुटेलम कहते हैं। ग्रासेस में इसको स्कुटेलम भी कहते हैं। इसके lower end, at its lower end embryonal axis है रेडिकल, इसके रे-, रेडिकल होता है जो रूट कैप को इनक्लोज किया रहता है और ये एक प्रोटेक्टिव कवरिंग से कवर रहता है जिसको कोलियोराइजा कहते हैं। क्या कहते हैं? Coleorhiza. Epicotyl lies above the level of scutellum and has shoot apex. Epicotyl scutellum के एबव रहता है और इसका एक शूट एपेक्स होता है। इसमें लीफ प्राइमोर्डिया होती है और ये एक हॉलो स्ट्रक्चर को कवर करता है जिसको कहते हैं क्या? कोलियोप्टाइल। क्या कहते हैं? कोलियोप्टाइल, ठीक है। तो ये इसका फिगर है, ठीक है, देख लीजिए, ये स्कुटेलम है, ये कोलियोप्टाइल है, ये शूट एपेक्स है, ठीक है, ये रेडिकल है, ये रूट कैप है, ये कोलियोराइजा है, ठीक है। तो इस तरीके से ये इसका फिगर हो गया। और एक टिपिकल डाइकॉट embryo की अगर हम बात करते हैं तो एम टिपिकल डाइकॉट embryo एक एम्ब्रियोनल एक्सिस करता है जिसमें दो कॉटिलीडन होते हैं। The portion of embryonal axis above the level of cotyledon is called epicotyl and it contains plumule या shoot tip. The portion below the axis is called hypocotyl and it contains, contains radicle या root tip. Root tip is also covered by root cap. ये जो हम टिपिकल embryo जो पढ़ते हैं डाइ-, डाइकॉट का, वो क्रूसीफर या ओनेग्राइड टाइप का होता है, ठीक है। और हम इसी को कंसीडर करके हम embryo, अ, डाइकॉट्स में एम्ब्रियोन, एम्ब्रियोजेनी को स्टडी करते हैं, डेवलपमेंट ऑफ embryo को स्टडी करते हैं, ठीक है।
तो इस तरीके से हम लोगों ने इसको स्टडी किया। अब हम लोग ज़रा सा कुछ फेट्स के बारे में स्टडी कर लेते हैं कि आफ्टर फर्टिलाइजेशन होता क्या है डिफरेंट पार्ट्स का, मोस्टली नॉर्मल केस में। एक्स, तो इसको देखते हैं ज़रा सा। देखिए सेपल्स जो होते हैं वो गिर जाते हैं, सेपल्स फॉल ऑफ हो जाते हैं, पेटल्स भी फॉल ऑफ हो जाते हैं, स्टेमन्स भी फॉल ऑफ हो जाते हैं, स्टाइल स्टिग्मा भी फॉल ऑफ हो जाते हैं, ओवरी फ्रूट में कन्वर्ट हो जाती है, ओवरी वॉल पेरिकार्प में कन्वर्ट हो जाती है, ओव्यूल सीड में कन्वर्ट हो जाता है, funicle stalk of the seed में कन्वर्ट हो जाता है, हाइलम हाइलम में ही कन्वर्ट हो जाता है, न्यूसलस पेरिस्पर्म में कन्वर्ट हो जाता है, nucellus, outer integument testa, inner integument tegmen, testa and tegmen बनाता है, माइक्रोपाइल माइक्रोपाइल में रहता है, सिनर्जिस्ट डिस्ट्रॉयड हो जाते हैं, एक्स सेल embryo में बन जाता है, एंटीपोडल सेल्स पर पेरिश हो जाते हैं, डिमिनिश हो जाते हैं, और एंटीपोडल सेल्स भी, अ, पेरिश हो जाते हैं और सेकेंडरी न्यूक्लियस एंडोस्पर्म बनाता है। तो ये इसके फेट्स हैं। ये हमने डिफरेंट सोर्सेज से लिए हैं, नेट से लिया है मटेरियल्स, कुछ बुक्स से लिया है, कुछ बुक्स से फोटोग्राफ्स हैं, मटेरियल्स हैं, इंटरनेट से भी कुछ ये मटेरियल कलेक्ट किया गया है और मेरे अपने सेल्फ मेड भी हैं कुछ मटेरियल्स। तो इस तरीके से आज हम लोगों ने embryo डेवलपमेंट, एम्ब्रियोजेनी और embryo के स्ट्रक्चर्स के बारे में स्टडी किया। Thank you.